नमस्कार, Aamne Samne में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे सवालों का सामना करेंगे राज्य यूडीएच मंत्री Rajpal Singh Shekhawat. लेकिन आप चिंता मत कीजिए, आज मेरे सवाल वो होंगे जो कि हम सबकी ज़बान पर हैं, हम सबके दिलों और दिमाग पर हैं। जी हाँ, डीमोनेटाइजेशन से लेकर, क्योंकि Rajpal Singh Shekhawat जी राज्य वित्त मामलों का रिप्रेजेंटेशन करते हैं केंद्र में और इसके साथ साथ जीएसटी काउंसिल के मेंबर भी हैं। तो आइए हम जानते हैं कि भ्रष्टाचार, काले धन और जाली नोट से पीड़ित ये आम जनता अब डीमोनेटाइजेशन से भी पीड़ित है या इसमें कहीं हमें आगे कुछ फायदा होगा? डीमोनेटाइजेशन सर कैसे हेल्प करेगी, पहले मैं ये जानना चाहूंगी, उसके बाद हम इसकी बारीकियों में जाएंगे।
दरअसल सर्टन डिनोमिनेशंस का डिमोनेटाइजेशन करना असल के अंदर करेंसी का सेंट्रलाइजेशन है। जिस ब्लैक इकोनॉमी की आप चर्चा कर रही हैं और इंडियन इकोनॉमी को कैश इकोनॉमी कहते हैं, ये कैश इकोनॉमी गई साठ सत्तर साल के अंदर डिस्टॉर्टेड कैश इकोनॉमी में कन्वर्ट हो गई है। कि डिस्टॉर्टेड कैश इकोनॉमी को दोबारा ऑनलाइन कैश इकोनॉमी कैसे बनाया जाए, उसके अंदर करेंसी को स्ट्रेंथन कैसे किया जाए, और जो करेंसी के डिस्टॉर्शन के प्रोसेस के अंदर जो ब्लैक मनी पैदा हुई है, जो करप्शन पैदा हुआ है, और जिस प्रकार का टेररिस्ट को फंडिंग की पॉसिबिलिटी इसमें बनी है, उसको कर्व करने के लिए एकमात्र कोई तरीका था तो हायर डिनोमिनेशन के नोटों को डिमोनेटाइज करना है।
तो आप भी मान रहे हैं कि केवल एक बार का तरीका है, कुछ एक सालों में ये सभी दिक्कतें दोबारा आएंगी।
मैं समझता हूँ कि विजिलेंस नहीं होने पर ऐसे जो सत्तर साल की मिस गवर्नेंस के कारण Indian cash economy distorted cash economy बदली है। अब गवर्नेंस कमज़ोर रही तो डिस्टॉर्शन आना कोई मुश्किल काम नहीं। पर
सर आपके पास आ, मतलब अभी तो तीन साल की सरकार और है केंद्र में, तो मतलब हमारे पास तो कोई गारंटी नहीं हुई कि ये जो अभी इतनी तकलीफ हम लोग पा रहे हैं, इतना खर्चा जो आरबीआई उठा रही है नए नोट छापने में, उसके कोई लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स सर भारत को होंगे?
इसके लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स होंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि जिस प्रकार की कैश इकोनॉमी हिंदुस्तान के अंदर, उसमें एक शेडो इकोनॉमी के अंदर उन्नीस सौ निन्यानवे के आसपास हिंदुस्तान की शेडो इकोनॉमी तकरीबन 21-22 परसेंट अपनी जीडीपी की हुआ करती थी, जो बढ़कर के 2007 के अंदर 24 परसेंट हो गई। और लोग एस्टीमेट करते हैं, वर्ल्ड बैंक एस्टीमेट करता है कि 2016 के आसपास तकरीबन 27 से लेकर 30 परसेंट तक शेडो इकोनॉमी, जिसे हम पैरेलल इकोनॉमी भी कहते हैं, ब्लैक इकोनॉमी भी कहते हैं, उस पर अगर हैमरिंग हो जाए, प्रॉपर हैमरिंग हो जाए, तो मैं समझता हूँ उसका लॉन्ग इम्पैक्ट पड़ेगा। तीन साल चार साल के लिए नहीं, आने वाले बीस तीस साल में इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। और जब तक दोबारा सरकार मिस गवर्नेंस की सरकार की शिकार नहीं होती है, तब तक मैं समझता हूँ उसका इम्पैक्ट लॉन्ग लास्टिंग इम्पैक्ट है।
सर आप मुझे एक बात बताइए, आप ये कहते हैं कि आ, ब्लैक इकोनॉमी जो शैडो इकोनॉमी है वो कर्व हो जाएगी। टेररिस्ट ये बिल्कुल हम मानते हैं क्योंकि पाकिस्तान और बहुत सारे और देशों में जो भारत की फेक करेंसी बनाकर बैठे हुए थे जिससे कि टेरर अटैक्स फंड हो रहे थे, उस पर डेफिनेटली इमीडिएट एक बार तो अंकुश लगेगा। लेकिन सर कितना टाइम लगता है नोट्स डुप्लीकेट करने में? तीन महीने, चार महीने मैक्सिमम, फिर क्या करेंगे? और चार महीने बाद India will be a cash starved economy still, क्योंकि जिस तरीके से भाजपा ने ये इंप्लीमेंट करा है तब तक मुझे नहीं लगता कि भारत की पूरी लोगों की आपूर्ति कर चुकी होगी जिन नोटों की जरूरत है। तब आप क्या करेंगे?
दरअसल फेक करेंसी का सर्कुलेशन का ज़्यादा ताल्लुकात है। मैं नहीं समझता कि फेक फेक करेंसी का सर्कुलेशन साल दो साल के अंदर इंजेक्ट करना बड़ा आसान नहीं है। लेकिन साथ में आपका कहना है कि जो सर्कुलेशन में जो पैसा आ रहा है उसके अंदर कहीं कैश क्रंच नहीं पैदा हो जाए।
बिल्कुल।
कैश क्रंच तो पैदा तब होता है जब अनअकाउंटेबल मनी मार्केट से में फ्लो कर रही होती है।
हम्म।
जब अकाउंटेबल मनी, जब आप देख रहे हैं कि गए दो तीन दिन के अंदर 86 परसेंट का पैसा को हमने डिमोनेटाइज किया है तकरीबन, यानी 14 परसेंट पैसा इकोनॉमी में अभी ऐसा है जो मोनेटाइज्ड है। इस 14 परसेंट की मोनेटाइज मनी से हिंदुस्तान ठीक चल रहा है। कुछ छोटी मोटी तकलीफें लोगों को हो सकती है, छोटी मोटी तकलीफें हो सकती है, जैसे टीथिंग ट्रबल कह सकते हैं, जिसमें जेस्टेशन पीरियड में ट्रबल हो सकती है।
छोटी मोटी। चलिए सर, हम लोग ये मानते हैं, मोदी जी ने कहा कि देश के लिए हम छोटी मोटी तकलीफें उठा लें, हम तैयार हैं इनकन्वीनियंस होने के लिए, आज तैयार हैं, कल तैयार हैं, दस दिन के लिए तैयार हैं। मुझे बताइए इससे हमें क्या फ़ायदा होगा? क्या हमारी दालों की कीमतें कम आएंगी कल? क्या हमारे लोन्स आसान होंगे? क्या हमारे घर सस्ते होंगे? लॉन्ग टर्म का आम आदमी को क्या फ़ायदा होगा? सिर्फ टेरर अटैक मत कहिएगा, टेरर अटैक से तो मैं परसों मरूंगी। मेरे को बताओ कि हम लोग अब क्या करेंगे,
टेरर अटैक के लिए मैंने कहा, मैंने नहीं कहा, मैंने कहा कि ब्लैक इकोनॉमी को फ्लश आउट करने के लिए, ब्लैक मनी को फ्लश आउट करने के लिए उस आम आदमी का पहला फायदा ये होगा कि जब अनअकाउंटेबल मनी इकोनॉमी से बाहर चली जाएगी तो इसका मतलब जो मनी बचेगी उसकी परचेजिंग पावर पैरिटी बढ़ेगी।
उससे आम आदमी को क्या फ़ायदा होगा?
परचेजिंग पावर पैरिटी बढ़ने का मतलब इन्फ्लेशन का कम होना है। अब जो लॉन्ग
मतलब आप ये कह रहे हैं कि एसेंशियल कमोडिटीज की कीमतें नीचे आएंगी,
एसेंशियल नॉन एसेंशियल दोनों कमोडिटी की कीमत कम आएगी, क्योंकि जब मनी, मनी मार्केट के अंदर केवल अकाउंटेबल मनी का सर्कुलेशन होगा, अनअकाउंटेड मनी का सर्कुलेशन जब बाहर हो जाएगा तो जिस प्रकार का जो स्पेकुलेटिव प्राइसेस क्रिएट होती है, जो ब्लैक मनी से क्रिएट होती है, इमीडिएट इंपैक्ट आएगा, इमीडिएट इंपैक्ट आएगा।
कब तक?
इसका इंपैक्ट के लिए बहुत ज़्यादा लंबा इंतजार करने की जरूरत नहीं है आपको। जो टीथिंग ट्रबल का पीरियड है, जो एक बार हमारा दोबारा ट्रांसपेरेंट मॉनेटरी फ्लो शुरू हो जाता है, जो एक दो महीना लग सकता है, उसके बाद आप देखेंगे कि अनअकाउंटेबल मनी के इकोनॉमी से बाहर जाने के कारण निश्चित रूप से अंदर इन्फ्लेशन पर कर्व लगेगा, चीज़ें सस्ती होंगी और न केवल आवश्यक वस्तु चीज़ें होगी बल्कि इकोनॉमी के सारे डायमेंशन के ऊपर इन्फ्लेशन का जो इम्पैक्ट है वो घटेगा।
चलिए जी, अगर एसेंशियल कमोडिटीज की प्राइसेस डाउन आएंगे, लोन आसान होंगे क्योंकि बैंक्स के पास भी ज़्यादा कैश आ जाएगा, तो डेफिनेटली ये जो 10-15 दिन की इनकन्वीनियंस है ये हम लोग शायद भूल जाएंगे। लेकिन एक चीज़ पे तो जो आपसे प्रश्न मैं करना चाहूँगी, आपको नहीं लगता कि टाइमिंग थोड़ा सा गलत था सर? सबसे बड़ा साल का सावा, लोग अपना पैसा जिस पे टीडीएस भरा हुआ है वो घरों में निकाल के बैठे हुए हैं बेटियों और बच्चों की शादी के लिए, और आज आप उसको सडनली नल एंड वॉइड कर देते हैं। और ये हाल तो तब है जबकि आपको पता है कि एकादशी का सावा कितना बड़ा होता है भारत में, और कहा जाता है कि भाजपा सरकार प्रो हिंदू सरकार है। क्या टाइमिंग पर भी आप मोदी जी का साथ देते हैं? हम आपसे जानेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। हम अभी वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। कहते हैं कि बहुत सारी शादियां पोस्टपोन करनी पड़ी, जिसको ये दर्द हुआ है वही जानता है। टाइमिंग तो गलत था, आप कुछ भी कहिए।
मैं समझता हूँ टाइमिंग तो बहुत अप्रोप्रिएट था, क्योंकि ये जो डिसीजन सरकार ने आज लिया है, ये डिसीजन आज के दस पंद्रह साल पहले ले लेना चाहिए था। ब्लैक मनी, मैं मैं उन्हीं की बात कर रहा हूँ, मैं मैं उन्हीं की बात कर रहा हूँ।
सर मैं दिनों की बात कर रही हूँ, सालों की बात नहीं कर रही। आप दो दिन बात कर देते तो क्या हो जाता?
हमारी सरकार प्रो हिंदू सरकार, आप जो कह रही हैं प्रो हिंदू से
मैं तो ये कह रही हूँ कि सर ये कहा जाता है।
अगर ये मैं समझता हूँ बेहतर तो ये होगा कि हमारी सरकार को pro India and pro Indian सरकार कहा जाए, क्योंकि ये डिसीजन है ये न किसी हिंदू के लिए, न किसी मुसलमान के लिए, न किसी क्रिश्चियन के लिए, न शादी होने वाले के लिए या शादी इसकी नहीं होने वाली है उसके लिए नहीं है। हिंदुस्तान के आम आवाम की ज़िंदगी को सुधारने के लिए, हिंदुस्तान की इकोनॉमी की प्रोफलिगेसी को ख़त्म करने के लिए, हिंदुस्तान के मल्टी सिस्टम के डिस्टॉर्शन को फ्लश आउट करने के लिए इस प्रकार का डिसीजन जो लिया गया है प्रो इंडिया प्रो इंडियन है, उसके लिए कोई मुहूर्त निकालने की जरूरत नहीं है। हर एक मुहूर्त जिससे हिंदुस्तानी का शुभ हो, जिससे हिंदुस्तान का शुभ हो, वो मुहूर्त सबसे अच्छा है। मैं इसके लिए अप्रिशिएट करना चाहता हूँ।
ये बात ये बात मैं आपकी मानती हूँ, लेकिन सर एक चीज़ आप मुझे बताइए कि नॉर्मली क्या होता है जब भी कोई ऐसी बहुत बड़ा चेंज आता है तो सरकार के जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, जिसमें कि भाजपा के मंत्री, भाजपा के एमएलए, पार्षद और कार्यकर्ता, उनकी फौज बन जाते हैं कि हम जनधन योजना हुई, स्वच्छ भारत योजना हुई, कि हम इस योजना को जन जन तक लेके जाएंगे। लेकिन यहाँ तो मंत्री, एमएलए, पार्षद और कार्यकर्ता ही पूछते फिर भाई कितने जमा कर सकता हूँ, कितने मिलेंगे, क्या होगा। तो ये मिस इन्फॉर्मेशन जो एक पैनिक सिचुएशन क्रिएट हो रही है, इसमें क्या भाजपा ने मिस हैंडल किया?
ये बेसिकली बहुत ही अप्रोप्रिएट इन्फॉर्मेशन है। Government does not belong to any political party, government belong to India and government belong to Indians. That include Congress, that include BJP, they include all political parties irrespective their caste, creed, political affiliation. तो ये कहना कि इस डिसीजन से भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को जानकारी देनी चाहिए थी, मैं समझता हूँ
नहीं, मैं कह रही हूँ कि वो जानकारी जन जन तक पहुंचा सकते थे, एक जिम्मेवारी समझते हुए।
मैं समझता हूँ कि इस प्रकार के डिसीजन के बारे में हिंदुस्तान की जनता समझती है, हिंदुस्तान की जनता जानती है ईमानदारी के बीच पर बेईमानी के बीच में फ़र्क क्या है। हिंदुस्तान के बहुत ज़्यादा बहुतायत में हिंदुस्तानी ईमानदार है और ईमानदारी के साथ जीना चाहते हैं, और हिंदुस्तान की इकोनॉमी में जो बेईमानी के साथ में काम हुआ उसको फ्लश आउट भी करना चाहते हैं। हिंदुस्तान की जनता का पूरा समर्थन है। कुछ थोड़ी बहुत इनकन्वीनियंस हो सकती है, लेकिन ये इनकन्वीनियंस हिंदुस्तान की बेसिक प्रॉब्लम को सॉल्व करेगी, ये भी जनता जानती है।
सर एक चीज़ मुझे बताइए कि जिस गृहिणी के पास है ना, इस पे अभी बहुत सारे जोक्स आ रहे हैं व्हाट्सएप पे, लेकिन जिस गृहिणी ने, जिस महिला ने धीरे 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 करके पैसे जमा कर रखे हैं और उसके पास तीन लाख रुपए हैं या चार लाख रुपए हैं किसी भी तरीके से, वो कितने जमा करा सकती है कि उस पर कोई प्रश्न नहीं पूछे जाए?
साफ तौर पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा है, जेटली जी ने भी कहा है कि ढाई लाख रुपए तक अगर आप पैसा जमा कराते हैं तो उसमें कोई पूछताछ की जरूरत नहीं है। और पैसा अगर आपका अकाउंटेबल है, अगर आपका पैसा वाइट है, उस पैसे को तो आप करोड़ों में जमा कराएं, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है।
जैसे कि अगर मैं कहूँ कि भाई मैंने टीडीएस पे करा हुआ है, ठीक है, और मेरे घर में फंक्शन था या बच्चे की सगाई थी और मैंने टीडीएस पे करा हुआ तीन दिन पहले आठ लाख रुपए निकाले थे पेमेंट्स करने के लिए, आज मेरे पास पाँच सौ और हज़ार में वो आठ लाख पड़ा है। अब क्या मैं जब उसको वापस जमा करूंगी मुझे दोबारा टैक्स देना पड़ेगा?
नहीं, आपको टैक्स देने की जरूरत ही नहीं। जब आपने टीडीएस पेमेंट पेमेंट करने के बाद व्हाइट मनी को विड्रॉ किया है तो कैश इन हैंड बोलेगा, और जो कैश इन हैंड बोल रहा है लीगली उसको डिपॉजिट करने का आपका वो, वो पूरा राइट है। उसमें किसी प्रकार की कोई इंक्वायरी नहीं हुई, कोई टैक्स कटने की जरूरत नहीं है।
um, सर अभी दो तीन दिन हो चुके हैं इस डिसीजन को इम्प्लीमेंट करे हुए। आज भी बैंकों के बाहर लंबी लंबी कतारें हैं। आम आदमी एक छोटा सा अमाउंट और एक दिन के चार हज़ार रुपये सर क्या होते हैं एक्सचेंज कराने के लिए, रोजी रोटी छोड़ के आज छुट्टी लगवा के लाइन में खड़ा हुआ है। क्या सरकार इसको बेटर हैंडल नहीं कर सकती थी? और बैंकों में कैश नहीं है, एटीएम अभी तक फंक्शन नहीं कर रहे हैं।
मैं समझता हूँ मैं समझ मैं समझता हूँ जितना जिस इतने सेंसिटिव मुद्दे की जिस प्रकार से हैंडलिंग की जानी चाहिए थी, इससे बेहतरीन हैंडलिंग हो नहीं सकती थी। अगर दो दिन की मेरी लाइन में कतार कतार में खड़े रहने से हिंदुस्तान गरीब देशों की कतार से बाहर निकल जाए, हिंदुस्तान पीड़ित देशों की कतार से निकल जाए, हिंदुस्तान जैसे कुछ दिनों पहले लोग कहते थे करप्शन में वर्ल्ड के अंदर रैंकिंग उसकी सौ है, जब छिहत्तर हुई है, इस रैंकिंग के अंदर छिहत्तर से नीचे उतर के और नीचे चला जाए, तो मैं समझता हूँ मेरा एक दिन दो दिन बैंक के सामने कतार में खड़ा रहना।
कैसे नीचे जाएगा करप्शन में? पहले जी हज़ार के नोट दे देते, अब दो हज़ार के दे देंगे।
सवाल सवाल हज़ार का नोट और दो हज़ार के नोट और पाँच हज़ार के नोट का नहीं है। सवाल है अकाउंटेबल मनी का और अनअकाउंटेड मनी का।
कैसे करेंगे सर मुझे बताइए कि ये फ्यूचर में करप्शन को कैसे कर्व करेगा पाँच सौ हज़ार के पुराने नोट बंद करना? हाउ?
मैंने आप जैसे कहा कि important चीज़ 500 का नोट, हज़ार का नोट या 5000 का नोट नहीं है। important है हिंदुस्तान का मॉनेटरी फ्लो ट्रांसपेरेंट है या नहीं, हिंदुस्तान का मॉनेटरी फ्लो अकाउंटेबल है या नहीं। अगर हिंदुस्तान का मॉनेटरी फ्लो अकाउंटेबल है, अगर हिंदुस्तान का मॉनेटरी फ्लो ट्रांसपेरेंट है, तो रुपए का डिनोमिनेशन चाहे एक हो चाहे एक लाख, ये कोई important नहीं है। Important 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 हम अनअकाउंटेबल मनी की जब बात कर रहे हैं, जब ब्लैक मनी की बात करते हैं, ब्लैक मनी का मतलब unaccounted money, the, the money which is not been accounted in the economy, therefore it is a parallel economy, therefore it is a shadow economy.
Demonetization से ट्रांसपेरेंसी कैसे आएगी? sir मैं दो महीने तीन महीने बाद की बात कर रही हूँ।
मैं दो तीन महीने की बात मैं कर रहा हूँ। हाँ। दो तीन महीने के बाद जब शेडो इकोनॉमी हिंदुस्तान की इकोनॉमी से बाहर चली जाएगी और हिंदुस्तान की जो इकोनॉमी रहेगी वो इकोनॉमी रहेगी जो इकोनॉमी अकाउंटेबल इकोनॉमी है, जो ट्रांसपेरेंट इकोनॉमी है, ट्रांसपेरेंट मॉनेटरी सिस्टम है। उस ट्रांसपेरेंट मॉनेटरी सिस्टम के अंदर आप अंदाजा लगा सकती हैं कि उसमें निश्चित रूप से करप्शन पर चेक लगेगी। करप्शन किसका, कौन से पैसे का है? जो पैसा ट्रांसपेरेंट नहीं है, जो ट्रांसपेरेंट मनी है उसके थ्रू करप्शन नहीं हो सकता।
सर 1978 में भी मोनिटराइजेशन हुआ था, 1000 के 5000 और 10000 के नोट बंद किए गए थे कि ये चीज़ करप्शन को रोकेगी। आज 2016 में सिचुएशन बिल्कुल साफ है, आपने खुद कहा है कि 27 परसेंट, अट्ठाईस परसेंट हमारे पास शेडो इकोनॉमी है, वो डीमोनेटाइजेशन फेल हो गया। आप कैसे गारंटी कर सकते हैं कि ये सक्सेसफुल होगा? ब्रेक के बाद हम अभी वापस आते हैं, आप लोग देख रहे हैं आमने सामने। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। मैं जानती हूं कि आज ये चंद दिनों की तकलीफ हम लोग सब झेलने को तैयार हैं, बशर्ते कि ये वाकई कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार को कम कर दे, आतंकवाद की गर्दन तोड़ दे और हम हर भारतीय को ये लगे कि हाँ, ईमानदार होने में ही अच्छाई है। लेकिन ये क्लैरिटी नहीं है सर, ये हमारे को अभी तक आम आदमी को नहीं समझ में, अभी तक खुश है सर आम आदमी जो है। आप सड़क पर बात करें, ठीक है, थोड़ा इनकन्वीनियंस जरूर है, लेकिन अक्सर आदमी ये कहने लग रहा है कि ठीक है जी, कोई बात नहीं, तकलीफ है, दुख है, लेकिन इससे अगर ये हो जाएगा तो बहुत अच्छी बात है।
1978 के अंदर जो डीमोनेटाइजेशन की चर्चा आप कर रही हैं, वो डीमोनेटाइजेशन सफल था, लेकिन कुछ सफलता सीमित इसलिए थी कि उन जिन नोटों का डीमोनेटाइजेशन किया गया, वो हज़ार के नोट का, पाँच हज़ार के नोट का, दस हज़ार के नोट का, वो टोटल इंडियन करेंसी का केवल टू परसेंट वैल्यू पार्ट था।
जी। दस हजार के नोट का, जी, ओके,
और जिस रकम को हमने डिमोनेटाइज किया है, पाँच सौ के नोट के और सौ के हज़ार के नोटों को डिमोनेटाइज, वो हिंदुस्तान की टोटल करेंसी वॉल्यूम का 86 परसेंट है। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि टू परसेंट के अंदर का डिमोनेटाइजेशन और 86 परसेंट का demonetisation, two या I said so the when you are demonetizing 86% of the currency,
so the equations are very different, the impact is going to be very,
the impact is going to be much, much higher than the impact we saw in 1978.
that's very true.
So this feeling that the demonetization of earlier was not up to the mark, so this will not be, this will be spectacular. And it is a kind of fiscal consolidation.
Sir कितने, आपको क्या लगता है कितने साल से ये प्लानिंग में था? दो साल से? क्योंकि पहले जनधन योजना आई, फिर इनकम डिस्क्लोजर स्कीम आई, पहले कहा भाई अकाउंट खोल लो, फिर कहा भाई जो कुछ तुम्हारे पास काला धन पड़ा है डिस्क्लोज कर दो, फिर बोला अच्छा लातों के भूत बातों से नहीं मानते।
मैं मोटे तौर पर समझता हूँ कि डीमोनेटाइजेशन का ताल्लुकात इन सब चीज़ों से संयोगवश बना है, क्योंकि जनधन योजना एक वेलफेयर योजना थी और जिस डीमोनेटाइजेशन की बात हम आज कर रहे हैं वो डीमोनेटाइजेशन का साहसिक कदम लेने का साहस कांग्रेस में नहीं था, या तो साहसिक कदम लेने का साहस नहीं था या मन नहीं था। क्योंकि जो लोग ब्लैक इकोनॉमी को लगातार साठ सत्तर साल तक पोषित करते रहे, जिसने हिंदुस्तान की कैश इकोनॉमी को डिस्टॉर्टेड कैश इकोनॉमी बदल दिया, उनके मन में हिंदुस्तान की इस ब्लैक मनी को बाहर निकालने का मन कोई बना नहीं होगा। ये डेयरिंग डिसीजन है। ये डेयरिंग डिसीजन के बाद में आप देखेंगे कि निश्चित रूप से इसके मल्टी डायमेंशनल इफेक्ट आएंगे।
सर एक चीज़ आप मुझे बताइए कि आ, आपके पास भी तो आपके क्षेत्र के लोग आ रहे हों कि हम लोग तकलीफ में हैं, हम लोग प्रॉब्लम में हैं। जहाँ पर आज आम, सुनने में देखा गया है कि राहुल गांधी जी चार हज़ार रुपये के लिए लाइन में खड़े हुए, अर्जुन मेघवाल जी चार हज़ार रुपये के लिए लाइन में खड़े हुए, तो कितने दिन, कब तक?
मुझे खुशी है कि राहुल जी गांधी को लाइन में खड़े होने का अनुभव इस कारण से मिला। हिंदुस्तान की जनता सत्तर साल से लाइनों में इसीलिए खड़ी है कि जो कदम हमें उठाने चाहिए तो हम कदम नहीं उठा पाए। इसलिए मैं निवेदन करना चाहता हूँ कि इस पूरे डीमोनेटाइजेशन के इस मामले के अंदर जिस प्रकार की इंपैक्ट आने वाले हैं, चार हज़ार ये इनकन्वीनियंस, एक ऐसी इनकन्वीनियंस जो हिंदुस्तान की बेसिक प्रॉब्लम को सॉल्व कर दे, मैं समझता हूँ हिंदुस्तान का आम आवाम इसको बहुत ही खुशी के साथ में स्वीकार करेगा। मैं काफ़ी लोगों से मिला हूँ, उन्होंने इनकन्वीनियंस का जिक्र जरूर किया है, साथ में ये भी कहा है कि मेरी इनकन्वीनियंस से हिंदुस्तान के गरीब की फॉर्चून अगर बदलती है तो मुझे इस, इस इनकन्वीनियंस को सौ बार ढोने में कोई आपत्ति नहीं।
आप यूडीएच मिनिस्टर हैं, तो Urban Development का इस पे क्या असर होगा सर?
निश्चित रूप से जो रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर ब्लैक मनी का रोल रहा है उससे कोई नकारा नहीं जा सकता।
सबसे ज़्यादा रोल शायद इसी सेक्टर में,
सबसे ज़्यादा के बारे में मैं नहीं कहता हूँ, लेकिन लोग कहते हैं, इकोनॉमिक्स कहते हैं चौदह पंद्रह परसेंट तक ब्लैक मनी का रोल रियल एस्टेट सेक्टर में है। मैं समझता हूँ रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर इस ब्लैक मनी के फ्लश आउट होने से आम आदमी को मकान, अपना मकान होने का जो सपना है उस सपने को पूरा करने में मदद मिलेगी।
प्राइसेस नीचे आएंगे आप what does the economist say?
होपफुली। I say, of course, the moment we are flushing out the 20 to 30% of the black money, which is the part of the shadow economy, it is being pushed out of from the economy. Naturally, there will be a prop-, appropriate demand of money, and the speculative prices which has been created by some Western Indian people, that will come down to the real prices.
मैं वापस आपसे एक प्रश्न पूछूंगी जो मैंने आपसे एक बार पहले पूछा था इसी इंटरव्यू में। नोट्स करेंसी तो डुप्लीकेट हो जाएगी सर, अब नहीं तो तीन महीने बाद, चार महीने बाद। अगर तब तक भारत की जनता की जो भरपाई है भारत सरकार नहीं कर पाई, इतने नोट्स नहीं प्रिंट करवाई करवा पाई, तो क्या ये चीज़ पूरी बैकफायर नहीं हो जाएगी?
ये बिल्कुल बैकफायर नहीं करेगी। और, और जो फेक करेंसी को दोबारा फेक करेंसी को छपाना इतना मुश्किल काम नहीं है जितना कि फेक करेंसी को सर्कुलेशन में डालना मुश्किल काम है।
तभी मैं कह रही हूँ सर, अगर यहाँ वैक्यूम होगा तो ये सर्कुलेशन बहुत ईजी हो जाएगा।
वैक्यूम नहीं होगा, ये बिल्कुल निश्चित रूप से पूरे को पूरे मेजर करके किया गया। जब आपने देखा कि फोर्टीन परसेंट, थर्टीन परसेंट की करेंसी वैल्यू से देश चल सकता है, तो जो ये फ्लश एक महीने में के अंदर अंदर जिस प्रकार से पाँच सौ का नोट और दो हज़ार का नोट, दो हज़ार का नोट इसीलिए छापा जा रहा है कि हम जिससे कि करेंसी जो लोग जमा करा रहे हैं उसका रिप्लेसमेंट प्रॉपरली कर लें। मैं समझता हूँ इस प्रकार की कोई दिक्कत आएगी नहीं, बैंक्स में प्रॉपर लिक्विडिटी पैदा हो जाएगी और हिंदुस्तान की इकोनॉमी को फीड करने के लिए एम्पल करेंसी हमारे पास में होगी।
सर, चलते चलते एक संदेश हमारे लोगों के लिए।
देश के लिए और आम गरीब की सेवा करने के लिए, हिंदुस्तान को विकास की सचमुच की राह पर ले जाने के लिए, छोटी मोटी दिनों की तकलीफ हिंदुस्तान की तकदीर को बदल सके, हिंदुस्तानी की तकदीर को बदल सके, तो निश्चित रूप से हम सब लोगों को सरकार का और हिंदुस्तान के आम आवाम का साथ देने के लिए इन दो तीन दिनों की तकलीफ से दोनों हाथ करके हिंदुस्तान की तस्वीर और तकदीर दोनों को बदलने में अपना कंट्रीब्यूशन दे, यही मेरा उनसे निवेदन है।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे कार्यक्रम में आने के लिए।
तो ये था आमने सामने Rajpal Singh Shekhawat जी के साथ। जैसा मंत्री जी ने कहा, ये स्कीम डीमोनेटाइजेशन की आम आदमी के लिए है, भ्रष्टाचार को रोकने के लिए है, जाली नोटों को रोकने के लिए है। इसमें अपनी सरकार का और अपने देश का साथ दें। एक बार पूरे दिल से हम लोग पूरी कोशिश करेंगे कि कहीं पर भी पैनिक क्रिएट नहीं करेंगे, जिनकी ज़रूरत है उनकी मदद करेंगे और हम देखेंगे कि कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार जरूर खत्म होगा। एक सुनहरा मौका है, आइए ईमानदारी से सर उठा के ज़िंदगी जीते हैं। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। अगले शनिवार मैं फिर होंगी आपके बीच, तब तक जय हिंद।